फिल्म इंडस्ट्री से एक बेहद दुखद खबर आ रही है। फिल्म इंडस्ट्री की एक पॉपुलर actress जो पिछले 45 सालों से फिल्मी दुनिया में काम कर रही थी, वो इस दुनिया से गुजर गई है। सबसे बड़ी बात यह है कि इन actress ने काम तो बहुत किया है, Aishwarya rai से लेकर Salman khan के साथ काम किया है, लेकिन काम का नाम नहीं हुआ और जब उनकी death हुई तब भी वो साइलेंटली चल बसी। 8 अक्टूबर को ही इनकी death हो गई थी, लेकिन मीडिया और सब जगह खबर लगी आज। ये actress है Bhairavi Vaidya. Bhairavi Vaidya पिछले 45 सालों से फिल्म इंडस्ट्री में एक्टिव थी। उन्होंने थिएटर किया, टीवी में काफ़ी नाम कमाया और फिल्म इंडस्ट्री में भी वो सालों से एक्टिव थी। उन्होंने Aishwarya rai के साथ Taal में काम किया, Salman khan के साथ चोरी चोरी चुपके चुपके फिल्म का वो हिस्सा थी। हमराज, herapheri, व्हाट्स your राशि, कई फिल्मों में कैरेक्टर रोल्स वो निभा चुकी थी। बात करें Taal फिल्म की तो Taal फिल्म में उन्होंने जिस तरह का रोल निभाया था उसकी काफी तारीफ हुई थी और उसके बाद वो कई बड़े प्रोजेक्ट्स में नजर आई थी। लेकिन पिछले कुछ समय से भैरवी को कैंसर था, वो बहुत इस बीमारी से जूझ रही थी। 8 अक्टूबर को उनकी death हो गई। भैरवी लंबे समय से फिल्म इंडस्ट्री में एक्टिव थी और एंड टाइम तक भी वो काम कर रही थी। उनके को एक्टर्स को काफ़ी शौक लगा क्योंकि उनका कहना था कि वो अपने काम में माहिर थी और इस तरह की बीमारी से जूझ रही है, उसके बावजूद उन्होंने काम करने की कोशिश की। लेकिन एक वक्त ऐसा आया जब ये बीमारी उन पर हावी हो गई और वो अपने काम से दूर हुई। Bhairavi Vaidya को सोशल मीडिया पर उनके फ्रेंड्स और उनके को एक्टर्स नम आंखों से श्रद्धांजलि दे रहे हैं।